हेलो बच्चों, आगे बढ़ते हैं। अभी दूसरे यूनिट में आते हैं। दूसरा यूनिट है हमारा single phase AC circuit. AC circuit का इंट्रोडक्शन है। अब इसमें सबसे पहले टॉपिक है अपना generation of single phase voltage. ठीक, तो अब यहाँ पर जो एक दिख रहा है कि ये दो एक मैग्नेट्स हैं और ये एक मेरी कॉइल है। ठीक है, जब ये मैग्नेटिक फील्ड, अब ये लाइंस जो दिख रही हैं ये मैग्नेटिक फील्ड्स को दिखा रही हैं। अब ये मैग्नेटिक फील्ड्स को जब भी ये कॉइल कट करेगी तो वोल्टेज इंड्यूस्ड होगा। ठीक है, तो अभी इस इंड्यूस्ड वोल्टेज का मान कब होगा मैक्सिमम, जब मेरे फील्ड और लाइन की अगर ऐसी हैं और अगर मेरी कॉइल कुछ इस फेस में है तो मैक्सिमम, और अगर मेरी कॉइल कुछ पैरेलल में है तो ज़ीरो, और अगर एक पर्टिकुलर एंगल पे कॉइल है और ये एंगल मेरा थीटा है तो यहाँ पर कॉस थीटा। अब यहाँ पर फ्लक्स को अगर मैं बी लिख रहा हूँ तो जनरली लिखते हैं फाई सी। ठीक है, अब आगे देखते हैं। यहाँ पर जब ये कॉइल मूव करेगी, जैसे जैसे एंगल चेंज होगा तो phi m cos omega t मेरा चेंज होगा। ओमेगा टी क्या है? ये एंगल, जिस एंगल से ये एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। एंटी क्लॉकवाइज मैंने ओमेगा रेडियंस पर सेकंड की स्पीड से, ओमेगा क्या है याद है? ओमेगा मेरी एंगुलर फ्रीक्वेंसी को दर्शा रहा है। ठीक है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी जिस गति से ये कॉइल एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को काट रही हैं। ठीक है, तो ओमेगा इक्वल्स टू, ये भी मालूम है मेरे को two pi F. Two pi क्या है? एंगल है 360 डिग्री, टू पाई एंगल हो गया, एफ फ्रीक्वेंसी किस गति से चेंज हो रहा है, फ्रीक्वेंसी की यूनिट साइकिल्स पर सेकंड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Let us consider a coil with n number of turns rotating in uniform magnetic field with an angular velocity omega radians per second as shown in figure. अभी जो हमने फिगर देखा उसी फिगर में के बारे में हम आगे खींच रहे हैं।
इसमें कॉइल में एन नंबर ऑफ टर्न्स है और ये रोटेट कर रही है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड पर। मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है? ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, इसके बीच में जो फील्ड है ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को दर्शा रहा है, ऊपर से नीचे जो तीर के निशान दिख रहा है। Let the time be measured from X axis. X axis मेरा ये है और इस एक्सिस से टाइम टी इक्वल्स टू जीरो पर ये रोटेट करना शुरू कर रही है। When the plane of coil coincides with the x axis, maximum flux phi m links the coil. ठीक है, अब जिस तरीके से अपन, आ, कहीं गाड़ी से जा रहे हैं, सामने से जो हवा आ रही है वो हवा मैक्सिमम अपने को सामने जो ड्राइव कर रहा है गाड़ी उसको फील होती है। उसी तरीके से जब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बिल्कुल पर ये एक्स एक्सिस को कोइंसाइड कर रही है कॉइल, तब इसे, इसमें मैक्सिमम फ्लक्स फाई एम लिंक होगा। ठीक है, after time t the coil moves through an angle theta equals to omega t. ये theta equals to omega t इस एंगल से मूव किया। In this position the component of the flux which is perpendicular to the plane of the coil is phi m cos omega t. ये अभी हमने चर्चा की थी कि ये phi m cos omega t जो लिंक होगा। ठीक है, कंपोनेंट ऑफ फ्लक्स, ठीक, phi equals to phi m cos omega t. We have flux linkages N phi where N is the number of turns in the coil. अब phi, phi m cos omega t, तो मेरा n phi क्या होगा? N phi m cos omega t, N phi suffix में m cos omega t। ठीक है, अब इंड्यूस्ड ईएमएफ, अब ये चूंकि कॉइल है इसलिए इंड्यूस्ड हो रहा है ईएमएफ, और induced EMF E is given as minus d by d t N phi, derivative of time, इसलिए हम d by d t of ले रहे हैं। ठीक है, तो minus d by d t क्योंकि ये अपोजिट में होगा, इसकी पोलैरिटी अपोजिट डायरेक्शन में होगी। ठीक, equals to minus d by d t N phi m cos omega t. अब इसको जब मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो उस कॉस का डिफरेंशिएशन क्या होगा? माइनस साइन ओमेगा टी, और ओमेगा सामने मल्टीप्लायर में आ जाएगा। ठीक है, तो ओवरऑल रिजल्ट मेरा omega N phi m sine omega t. अब यहां पर ई एम को अगर मैं अज्यूम करता हूं कि ये मैक्सिमम इंड्यूस्ड ईएमएफ को दर्शा रहा है, तो मैक्सिमम इंड्यूस्ड ईएमएफ की value omega N phi m है, तो EMF equals to E M sine omega t होगा। ठीक है, E M sine omega t या मैं लिख सकता हूं ई एम साइन थीटा, जहां पर theta equals to omega t है। ठीक है, तो ये एंगल को दर्शा रहा है थीटा। ठीक है, ई एम साइन थीटा। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं।
तो ई एम साइन थीटा अगर मैं बोल रहा हूं, अभी induced EMF equals to E M sine theta, ठीक। तो थीटा की वैल्यू अलग अलग मैं लेता हूं तो क्या होगा, अगर थीटा की वैल्यू मैं जीरो ले रहा हूं तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा, जीरो, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ मुझे जीरो मिल रहा है, ठीक है। अब थीटा इक्वल्स टू मैं अगर 90 डिग्री ले रहा हूं तो मेरा इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या मिलेगा, ई एम इंटू वन। क्यों मिल रहा है, क्योंकि साइन 90 इक्वल्स टू वन होता है, ठीक है। तो मुझे मैक्सिमम मिल रहा है, ठीक। तो यहाँ पर पाई बाई टू जब मेरी साइन की वैल्यू है तब मुझे मैक्सिमम एम्पलीट्यूड मिल रहा है, जो कि यहाँ पर वी एम के जैसे लिखा हुआ है, ये ई एम है, ठीक है। तो ये एक तरीके से मैं कह सकता हूँ कि इंस्टेंटेनियस वैल्यू अगर मैं इस इंड्यूस्ड ईएमएफ की देखूं तो ये साइन लॉ फॉलो कर रहा है, इसीलिए इसे साइनोसाइडल वेवफॉर्म भी बोलते हैं, साइनोसाइडल वेव भी बोलते हैं। और इसलिए एसी जब भी हम बात करते हैं तो एसी में हम साइन वेव की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ज़ीरो पर ज़ीरो मिल रहा है, 90 पर मैक्सिमम मिल रहा है, फिर 180 पर अगर मैं आता हूँ तो साइन 180 अगेन ज़ीरो होता है तो ज़ीरो हो जाएगा। 180 से अगर मैं एंगल इंक्रीज करता हूँ तो मुझे नेगेटिव डायरेक्शन में वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। तो ये मेरा साइन वेव को फॉलो कर रहा है, इसलिए induced EMF EM sine theta लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही आपका नॉर्थ पोल साउथ पोल और बीच में कॉइल लगी हुई है जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को काट रही है और फिर घूम रही है, ठीक है। तो इससे जो इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा वो साइन लॉ को फॉलो करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है, इस साइकिल कंप्लीट कर रहा है तो इसको हम वन साइकिल बोलते हैं, और इसमें लगने वाला समय मेरा टी से रिप्रेजेंट किया जाता है, जिसे हम बोलते हैं टाइम पीरियड, ठीक है। तो एक साइकिल कंप्लीट होने में लगने वाला समय मेरा टाइम पीरियड होता है, ठीक है। अब टाइम पीरियड तो हमें मिल गया, तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, frequency F equals to one upon T. अब ये टी क्या है, ये यही टाइम पीरियड है, ठीक है। तो इससे मुझे इसकी फ्रीक्वेंसी ज्ञात हो सकती है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी वन अपॉन टी, और टी क्या है, time period for completing one cycle, ठीक। किसी भी वेव फॉर्म का एक साइकिल कंप्लीट होने में लगने वाला समय टाइम पीरियड कहलाता है, ठीक है। Time required to complete एक कंप्लीट वन साइकिल, वन साइकिल से मेरा मतलब है एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव फुल। अगर मैं हाफ लूंगा तो हाफ भी यहाँ पर मुझे ऐसे हाफ ही लेना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ भी एक साइकिल होगी, ये भी वन साइकिल कहलाएगी, ठीक है। और ये मेरा वेव फॉर्म कुछ ऐसे हाफ में कंप्लीट होगा, तो ये भी एक साइकिल कहलाएगी। जहाँ से ज़ीरो से शुरू कर रहा हूँ तो दूसरे ज़ीरो पर एक साइकिल कंप्लीट हो रही है। वैसे ही मैक्सिमम से अगर शुरू कर रहा हूँ तो अगले मैक्सिमम पे मेरा एक साइकिल कंप्लीट होगा, ठीक है। और एक साइकिल को कंप्लीट करने में लगने वाला समय मेरा टाइम पीरियड है, और टाइम पीरियड से मुझे फ्रीक्वेंसी मिल जाती है। फ्रीक्वेंसी की रिलेशन है F equals to one upon T, ठीक है। तो यहाँ पर induced E M F E M sine theta है, साइन लॉ को फॉलो कर रहा है, इसलिए साइन थीटा या साइन वेव भी कहते हैं। और ये एसी, जनरली हम एसी को साइन से रिप्रेजेंट करते हैं।